इस एपिसोड में आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ प्लेन खिचड़ी। जी हाँ, सही सुना, प्लेन खिचड़ी। और उसी के साथ मैं लेकर आई हूँ गुजराती करी, वो भी बिहारी स्टाइल में। तो चलिए बनाते हैं। नमस्कार दर्शकों, Ghar Ka Zaika With Khushbu में आपका स्वागत है। वीडियो अच्छी लगे तो एक लाइक और मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। प्लेन खिचड़ी बनाने के लिए सबसे पहले हम यहाँ पर लेंगे चावल और 1 कप मैंने यहाँ पर चावल लिया है। उसी के साथ मैं यहाँ पर लूँगी चौथाई कप मसूर की दाल और दोनों को अच्छी तरह से 5-6 पानी से धो लूँगी ताकि इसमें स्टार्च ना रहे और ये अच्छी तरह से खिला खिला बने। तो चलिए हम इसे 5-6 पानी से धो लेते हैं। हम इसे जल्दी पकाने के लिए कुकर में बनाएंगे तो कुकर एक लेंगे और उसमें ऐड कर देंगे उसी कप से 5 गिलास या 4 गिलास पानी। अगर आप 4 गिलास पानी ऐड करिएगा तो ये बहुत ही परफेक्ट बनेगा। इसमें फिर मैं इसमें ऐड करूँगी 2 तेज़पत्ते और साथ में ही ऐड कर देंगे गार्लिक पेस्ट। गार्लिक के साथ मैंने यहाँ पर इसमें लाल मिर्च और हरी मिर्च का भी पेस्ट बनाया है। और इस पानी को गर्म होने देंगे तो हम लिड से इसे ढक देते हैं ताकि पानी जल्दी गर्म हो जाए। तो देखिए पानी गर्म हो चुका है। अब हम इसमें ऐड कर देंगे चावल और दाल के मिश्रण को। फिर हम इसी के साथ इसमें ऐड कर देंगे salt totaste और हल्दी, साथ में ऐड कर देंगे लाल मिर्च पाउडर और धनिया पाउडर, जीरा गोल की पाउडर। और एक सीक्रेट इंग्रेडिएंट्स ऐड करूँगी जिससे हमारे कुकर में से वो बाहर नहीं आएगा, वो है सरसों का ऑयल। मैं यहाँ पर 2-4 बूंद सरसों का ऑयल ऐड करूँगी ताकि पानी ऊपर ना आए। आप ये मेथड एक बार ज़रूर अपनाइएगा। फिर हम इसमें लीड लगाकर 3 सीटी आने तक कुक करेंगे। सिर्फ 3 सीटी ही आने तक कुक कीजिएगा, नहीं तो ये ज़्यादा गल जाएगा। तो जब तक ये सीटी आता है तब तक हम करी बना लेते हैं। तो करी बनाने के लिए हम यहाँ पर 1 कप खट्टा दही लेंगे। उसी के साथ हम यहाँ पर लेंगे हाफ चौथाई कप बेसन और दोनों को इसमें हम मिक्स कर लेंगे। फिर हम बेसन में थोड़ा सा पानी और ऐड करेंगे, उसे हम साइड में रखते हैं और यहाँ पर दही और बेसन को अच्छी तरह से हाथों से फेंट लेंगे। इसे जब तक फेंटना है जब तक कि ये स्मूथ ना हो जाए। देखिए धीरे धीरे स्मूथ होने लगा है, इसमें चिकनापन आने लगा है। अब ये रेडी हो चुका है। अब हम इसे साइड में रख देते हैं। इसमें हम थोड़ा सा पानी और ऐड कर देंगे। जो पानी मैंने घोल के रखा था बेसन वाला, वो भी मैं इसमें ऐड कर दूंगी, मैं उसे क्यों वेस्ट करूं। और उसे हम अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। मिक्स करने के बाद हम इसे साइड में रख देंगे।
तो यहाँ पर कुकर में भी सीटी लग चुका है। अब हम कुकर को बंद कर देते हैं और इसे ठंडा होने देते हैं। तो करी बनाने के लिए हम यहाँ पर एक पैन लेंगे, उसमें ऐड कर देंगे एक चम्मच तेल। तेल जब गर्म हो जाए तब हम इसमें ऐड करेंगे छौंक लगाने के लिए जीरा, पीली सरसों, तेज़पत्ता, लाल मिर्च और इसे एक दो मिनट के लिए खुशबू आने तक कुक करेंगे। जब इसमें से अच्छी तरह से खुशबू आने लगे तब हम ऐड कर देंगे तब हम घोल को ऐड कर देंगे और इसे उबाल आने तक कुक करेंगे। बचा हुए घोल में थोड़ा सा पानी मिक्स करके इसे भी हम ऐड कर देंगे और फिर हम इसमें ऐड करेंगे लहसुन, लाल मिर्च का पेस्ट, साथ में सॉल्ट। गुजराती करी में ना हल्दी डालाता है और ना ही लाल मिर्च पाउडर, लेकिन मैं आपको बिहारी स्टाइल में बता रही हूँ गुजराती करी। तो बिहारी लोग जब भी करी बनाते हैं तो उसमें कुछ ना कुछ ज़रूर ऐड करते हैं पकौड़े की जगह पे। तो इसमें उबाल आ चुका है, तो मैं यहाँ पर ऐड करूँगी पकौड़े की जगह पर एक सीक्रेट इंग्रेडिएंट्स जो कि करी को बहुत ही टेस्टी बनाएगा। तो बहुत मज़ा आएगा आपको देखने में, तो मेरी वीडियो ज़रूर देखें। तो मैं यहाँ पर ऐड करूँगी चिप्स। चिप्स बहुत ही टेस्टी लगेगा खाने में और इसे हम कुक करेंगे। फिर हम इसमें ऐड कर देंगे करी मसाला। ये ऑप्शनल है, अगर आप डालना चाहते हैं तो ऐड कीजिए, वरना आप इसे छोड़ भी सकते हैं। फिर हम इसे एक दो मिनट और कुक करेंगे। अब इसमें अच्छी तरह से उबाल आ चुका है। देखिए इसका कंसिस्टेंसी भी बहुत ही अच्छी है। तो ये तैयार हो चुका है। अब हम इसे कटोरी में निकाल लेते हैं। आज भी खूब मज़ा आएगा खाने में, मुझे भी और मेरी फैमिली को भी, क्योंकि खिचड़ी और उसके साथ बन रहा है गुजराती करी, वो भी बिहारी स्टाइल में। फिर हम इसे सजाने के लिए थोड़ा सा स्प्रिंकल कर देंगे मसाले। तो यहाँ कुकर भी ठंडी हो चुकी है। अब हम लीड को ओपन करते हैं। वाह, परफेक्ट है, खिचड़ी भी परफेक्ट बनी है। मैं आपको चेक करके दिखाती हूँ। तो देखिए खिचड़ी भी बहुत अच्छी तरह से गल चुकी है और इसका पानी भी मैंने बराबर मात्रा में ही डाला था, तो ना ये ज़्यादा गाढ़ी है और ना ही ज़्यादा पतली। अब हम इसे मिक्स कर लेंगे। मैं आपको एक चीज़ बताती हूँ, अगर आपकी खिचड़ी लग जाए तो आप ऊपर ऊपर से खिचड़ी को निकालिएगा तो वो आपको जला हुआ महसूस नहीं होने देगी।
तो मैं इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लेती हूँ और फिर मैं इसमें छौंक लगाऊंगी। तो छौंक लगाने के लिए एक बर्तन लेंगे और उसमें ऐड कर देंगे सरसों का तेल। जब तेल पूरी तरह से गर्म हो जाए तब हम इसमें ऐड करेंगे जीरा और सूखी लाल मिर्च। साथ में ऐड करेंगे एक तेज पत्ता और इसे कुक करेंगे धुआं आने तक। अब इसमें से खुशबू भी आने लगी है और धुआं भी निकलने लगा है। तो हम इसे ऐड कर देंगे खिचड़ी में। तो इसे खिचड़ी में ऐड कर कर लीड को ढके हुए रखेंगे। अब हम इसे एक कटोरी में निकाल लेते हैं। तो इसे हम सर्व करते हैं। तो सर्व करने के लिए एक बर्तन में हम एक तरफ कटोरी में रखेंगे खिचड़ी और साथ में रखेंगे कढ़ी। सुपर देखने में बहुत ही सुंदर लग रहा है और खाने में तो बहुत ही मज़ेदार लगेगा। तो मुझे पूरा यकीन है कि आपको मेरी ये वीडियो ज़रूर पसंद आई होगी। अगर अच्छी लगी है तो एक लाइक बनता है और मुझे सपोर्ट करने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें, क्योंकि मैं इसी तरह की रेसिपी हमेशा लाते रहती हूँ अपने इसी चैनल Ghar Ka Zaika With Khushbu में। तो फिर मिलती हूँ एक नई रेसिपी के साथ और मैं जाती हूँ इसका मज़ा लेने, और आप भी जाइए जल्दी से बनाइए क्योंकि ये घर के इंग्रेडिएंट्स से ही बना हुआ है। तो फिर मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ। जब तक खुश रहिए, खुशियाँ बांटते रहिए, आसपास सफाई बनाए रखिए। Thank you, take care and Namaskar.